आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं संयुक्ता बैनर्जी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज ह्यूस्टन में सिख समुदाय के लोगों से भेंट की। ट्वीट संदेशों में श्री मोदी ने बताया कि भारत के विकास के प्रति सिख समुदाय का जोश देखकर वे बहुत खुश हुए। प्रधानमंत्री ने कश्मीरी पंडितों के प्रतिनिधिमंडल से भी विशेष बातचीत की। उन्होंने भारत की प्रगति और प्रत्येक भारतीय के सशक्तिकरण के लिए उठाए जा रहे कदमों का पूरा समर्थन किया। प्रधानमंत्री ने बताया कि उन्हें दाऊदी बोहरा समुदाय के लोगों के साथ भी समय बिताने का अवसर मिला और उन्होंने विभिन्न मुद्दों पर उनसे बातचीत की। इस अवसर पर बोहरा समुदाय के प्रतिनिधिमंडल ने श्री मोदी का अभिनंदन किया और पिछले वर्ष उनके समुदाय के एक कार्यक्रम में भाग लेने के लिए श्री मोदी के इंदौर दौरे को याद किया तथा सैयदना साहिब के साथ उनके जुड़ाव का जिक्र भी किया। झाबुआ विधानसभा उपचुनाव का कार्यक्रम घोषित होने के साथ ही कांग्रेस में राजनैतिक सरगर्मियाँ बढ़ गई हैं। कांग्रेस से टिकट के संभावित दावेदार पूर्व सांसद कांतिलाल भूरिया, डॉक्टर विक्रांत भूरिया और जेवियर मेड़ा शामिल हैं। उधर भाजपा में भी चुनाव को लेकर सुगबुगाहट तेज हो गई है। झाबुआ सीट से विजयी रहे भाजपा के जीएस डामोर के इस्तीफे के बाद से ये सीट खाली हुई है। डामोर ने 2018 के विधानसभा चुनाव में विक्रांत भूरिया को हराया था। बाद में श्री डामोर भाजपा से लोकसभा के सांसद चुने गए। आयुष्मान भारत मध्य प्रदेश निरामयम योजना के तहत कल बैतूल और धार जिले में स्वास्थ्य शिविर आयोजित किया जाएगा। शिविर में पात्र हितग्राहियों का स्वास्थ्य परीक्षण और उपचार किया जाएगा। शिविर के दौरान योजना के अंतर्गत मिलने वाली सुविधाओं के बारे में लोगों को जानकारी दी जाएगी। नवरात्रि में सतना जिले के मैहर में स्थित मां शारदा के दर्शनार्थियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए रेल प्रशासन ने अप और डाउन की चौंतीस यात्री गाड़ियों का मैहर स्टेशन में दो मिनट के लिए अस्थायी स्टॉपेज का निर्णय लिया है। यह सुविधा उनतीस सितंबर से तेरह अक्टूबर तक रहेगी। शिवपुरी जिले के पर्यटन स्थलों का जीर्णोद्धार किया जाएगा। जिला कलेक्टर अनुग्रह पी ने कल राजस्व अधिकारियों के साथ बैठक करते हुए बताया कि जिले में अधिकांश पर्यटन स्थल घने जंगल और प्राकृतिक जलप्रपात वाले हैं। यहां बरसात के मौसम में विशेष रौनक रहती है। बारिश के बाद इन स्थलों पर सैलानियों के कारण चहल पहल बढ़ जाती है। टुंडा भरका खो, भूरा खो, भदैया कुंड, सुल्तानगढ़ और पवा जलप्रपात हैं, जो पर्यटन की दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण है। ऐसे स्थानों का जीर्णोद्धार कराया जाएगा। आज शाम के प्रादेशिक समाचार में हमारी साप्ताहिक श्रृंखला अच्छी खबर में आप जानेंगे प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी की मूर्तियों के सुरक्षित और सम्मानजनक विसर्जन के बारे में। अच्छी खबर में आप हर रविवार रूबरू होते हैं प्रदेश के किसी भी इलाके की उस खबर से जो सकारात्मक है और समाज को दिशा देने में मददगार हो सकती है।
भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीसरा और अंतिम ट्वेंटी ट्वेंटी मैच आज बेंगलुरू में खेला जाएगा। मैच शाम सात बजे शुरू होगा। आकाशवाणी से आंखों देखा हाल हिंदी और अंग्रेजी में शाम साढ़े छह बजे से प्रसारित किया जाएगा। पिछले रविवार को हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में होने वाला मैच बारिश के कारण नहीं हो सका था। वहीं मोहाली ट्वेंटी ट्वेंटी मैच भारत ने जीता था। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच टेस्ट श्रृंखला अगले महीने की दो तारीख से शुरू होगी। अब कुछ समाचार संक्षेप में। शिवपुरी के टॉवर रोड स्थित एक घर में रखे रसोई गैस सिलेंडर में आग लग जाने से अफरा तफरी मच गई। सतना में मतदाता सत्यापन का कार्य बीएलओ द्वारा कराए जा रहे हैं। ये कार्यक्रम 30 सितंबर तक चलेगा। जिले में एक लाख बानवे हजार से अधिक मतदाताओं का सत्यापन कार्य किया जा चुका है। बड़वानी में सरदार सरोवर बैकवाटर की डूब से प्रभावित परिवारों के लिए जिला प्रशासन द्वारा भोजन वितरण कराया गया। प्रभावितों के लिए टीन शेड पाटी नाका में अस्थायी पुनर्वास केन्द्र बनाए गए हैं। शहडोल में चिकित्सा शिक्षा मंत्री विजयलक्ष्मी साधौ ने आज शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय की सामान्य परिषद की बैठक ली। उन्होंने निर्देश दिए कि मेडिकल कॉलेज में छात्रों को गुणवत्तायुक्त शिक्षा दी जाए। और पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और भाजपा कार्यकर्ताओं ने आज मंदसौर में बिजली बिलों की प्रतियां जलाई। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए शाम सात बजकर दस मिनट पर। नमस्कार।